जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है मरकुस की पुस्तक, उसका छठा अध्याय और उसका पांचवां और छठा वचन। वचन कहता है, कुछ बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा करने के अतिरिक्त वो वहां और कोई आश्चर्यक्रम ना कर सका और उसे उनके अविश्वास पर बड़ा आश्चर्य हुआ। फिर वो गांव-गांव उपदेश देता फिरा। धन्यवाद पिता परमेश्वर। दोस्तों, ये वचन हमें क्या बताता है? ये वचन हमें बताता है कि यीशु मसीह जो स्वर्ग से उतरा था, यीशु मसीह जो परमेश्वर का पुत्र था, उसके अपनों ने उसे नहीं पहचाना, उसके अपने दोस्तों ने उसे नहीं पहचाना, उसके अपने चेलों ने उसे नहीं पहचाना। यीशु मसीह ने उसके चेलों को चुना। उसके चेले हमेशा यीशु मसीह के साथ रहते थे। यीशु मसीह ने मुर्दों को जिंदा किया, अंधों को आंखें दी, बहरों को कान दिए, सब कुछ उनके चेलों के सामने हुआ। तब भी वो यीशु मसीह को संदेह की दृष्टि से देखते थे। हालेलुया। उन्हें विश्वास नहीं होता था। और अंत में क्या हुआ? जैसे यीशु मसीह गतसमनी के समय पकड़े गए, सारे चेले भाग गए, सारे चेले भाग गए और ऊपरी कोठरी में डर कर बैठे रहे। वो डर उन्हें कहां से आया? अविश्वास से। तो दोस्तों, हमें अपने अपने अविश्वास का, अपने अविश्वास का इलाज करना है, हमें उसको सुधारना है। इज़राइल को परमेश्वर मिस्र से गुलामी की जंजीरों से छुड़ा कर लेकर आया, बड़े बड़े चमत्कार किए इजरायलियों के सामने, उन्हें प्यार दिया, उन्हें चालीस साल तक मन्ना खिलाया, लेकिन इजरायली विश्वास ना कर सके। क्यों ना कर सके? क्योंकि उनके सामने उनका शरीर प्रथम था, उनके शरीर की भूख पहले थी, इसलिए वो अविश्वास के साथ अपनी जिंदगी को गुजारते थे, वो विश्वास नहीं कर पाए। दोस्तों, हमें अपने अविश्वास को अपने जीवन से निकालना है और ये विश्वास अपने मन में दृढ़ करना है कि यीशु 2000 साल पहले स्वर्ग से जमीन पर आया था और हमें शुद्ध करना, उसने हमें शुद्ध किया, पवित्र किया और हमें अनंत काल का जीवन दिया। हमारा घर स्वर्ग में है और हम यहाँ पर एक, हालेलुया, हम यहाँ पर प्रवासी हैं। तो दोस्तों, बहुत ज़रूरी है कि हम अपने विश्वास का, हमें अपने अविश्वास का इलाज कराएं। अगर हमारा अविश्वास हमारे विश्वास को तोड़ता है तो हम उस आशीष को नहीं पा पाएंगे जो परमेश्वर हमें देना चाहता है। क्योंकि जब तक हमारा विश्वास हथियार की तरह हमारे साथ नहीं होगा, जब तक हमारा विश्वास एक पुल की तरह काम नहीं करेगा हमारे और यीशु मसीह के बीच, हमारे और परमेश्वर के बीच, तो हम उस आशीष को नहीं पा पाएंगे, उस सुख को नहीं पा पाएंगे, उस सामर्थ्य को नहीं पा पाएंगे जो परमेश्वर हमें देना चाहता है, और हम वो काम नहीं कर पाएंगे जो परमेश्वर हमसे कराना चाहता है। क्योंकि परमेश्वर ने हमें चुना है अपने लिए। मेरे दोस्तों, हमें ये नहीं भूलना है कि परमेश्वर ने हमारा चुनाव अपने राज्य को बढ़ाने के लिए किया है। हम हम अपने नहीं हैं, हम परमेश्वर के हैं। इसलिए हमें शरीर पर अपना भरोसा नहीं करना है, आत्मा पर भरोसा करना है और विश्वास को चट्टान की तरह मजबूत करना है, ताकि हम जो कहें वो हो, हम जो सोचें वो हो। क्योंकि विश्वास एक ऐसा, एक ऐसा पत्थर है, एक ऐसी सामर्थ है, एक ऐसी चीज है जो हमें बहुत ही ऊंचा उठाती है। हालेलुया। इसलिए विश्वास हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है। इसलिए अपने अविश्वास का इलाज करिए मेरे भाई, मेरे दोस्तों। और वो कैसे होगा? जब हम रोज़ वचन पढ़ेंगे, जब हम रोज़ वचनों को मनन करेंगे और उस पर चलने की कोशिश करेंगे, तो विश्वास अपने आप हमारा दृढ़ होता जाएगा। आइए हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से, मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। परमेश्वर आज का दिन अद्भुत है, सुनने वाले हर भाई बहन को आशीष, सुख और चंगाई दे परमेश्वर, ताकि उनका विश्वास बढ़े और दृढ़ हो जाए, ताकि वो कहीं भी झुके नहीं और शैतान उनके जीवन में काम ना करे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से मांगते हैं और धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल किए। मैंने, मैंने, मैं।